स्वागत है आप सभी का UTKRISHT ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। और आज दोस्तों आप जानते हैं कि सचिवालय रक्षक का अभी एग्ज़ाम हुआ है 21 21 मई 2023 को। और ये मेरे पास जो पेपर है यानी कि ये आ, सेट सी है और इसमें हम लोग जो है अभी इस वीडियो के माध्यम से यानी कि जो हिंदी के क्वेश्चन है इसकी जो है आंसर की आपको बताने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन था कि आ, एक मिनट, पहला क्वेश्चन है किरमोई पाख जामन मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि आपका ऑप्शन बी विनाश सूचक चिन्ह प्रकट करना। इसमें दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि निम्नलिखित में से गीतावली किसकी रचना है? ऑप्शन में थे तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास, मीराबाई। तो राइट आंसर हो जाएगा जिन्होंने ऑप्शन ए किया होगा यानी कि तुलसीदास, उनका बिल्कुल राइट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखिए, तीसरे क्वेश्चन पे पूछा है कि ईश्वर की सहायता सबसे बड़ी होती है, इस वाक्य के लिए लोकोक्ति है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन का यानी कि ऑप्शन बी जाको राखे सा या मार सके नहीं कोई। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा क्वेश्चन कि जो थोड़ा जानता हो वाक्य के लिए एक शब्द बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौथे का यानी कि ऑप्शन ए अल्पज्ञ। पांचवा क्वेश्चन में आपसे पूछा है इसमें कि यमातराज भानस लगा छंद गणना के सूत्र में गणों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन बी इसमें आठ हो जाएँगे। अगला क्वेश्चन देखिए, नवा क्वेश्चन था इसमें, सॉरी छठा क्वेश्चन था। छठे क्वेश्चन में पूछा है कि अश्व का पर्यायवाची शब्द इनमें से क्या नहीं है? तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा यानी कि खर। खर जो है आ, ये गधे का पर्यायवाची शब्द है, तो इसमें आप याद रखना, बाकी सारे के सारे हमारे किसके हैं, अश्व के। तो खर किसका होता है, गधे का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सातवां क्वेश्चन है और सातवें में पूछा है कि जो पत्र एक व्यापारिक संस्था द्वारा दूसरी व्यापारिक संस्था को व्यापारिक कार्य हेतु लिखे जाते हैं वे पत्र क्या कहलाते हैं? तो सातवें का राइट आंसर आपका क्या हो जाता है, जिन्होंने ऑप्शन डी किया होगा यानी कि व्यवसाय क्या व्यापारिक पत्र। तो व्यवसाय क्या व्यापारिक पत्र होते हैं यानी कि जो पत्र एक पारिवारिक संस्था द्वारा दूसरी व्यापारिक संस्था के कार्यों के लिए लिखे जाते हैं। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन था आठवां क्वेश्चन आज का। आठवें में पूछा था कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, ये संविधान के किस अनुच्छेद में अंकित है? तो कुल मिलाकर सिंपल से क्वेश्चन थे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन ए अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस, सॉरी तीन सौ तैंतालीस। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है नौवां क्वेश्चन, इसमें पूछा है कि कुमाऊनी का गात शब्द है, यहाँ पर गात शब्द पूछा है नौवे में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये एक प्रकार का तद्भव शब्द है, तो गात शब्द हमारा कुमाऊनी का तद्भव शब्द हो जाएगा। अगला देखिए दसवां क्वेश्चन था कि चयन शब्द में संधि विच्छेद होगा, तो दसवें का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यानी कि ऑप्शन बी चेधन अन। अगर आप चयन का संधि विच्छेद करते हैं तो इसका ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा चेधन अन।
तो ये अयाजी संधि है एक प्रकार से। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवा क्वेश्चन। असंख्य कीर्ति रश्मिया विकिरण दिव्य दाहसी, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि उपमा अलंकार। बारहवां क्वेश्चन आपसे पूछा है कि अध उपसर्ग में इनमें से कौन सा शब्द रूप बनेगा? तो बारहवें का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि अधजला। तो अध उपसर्ग में क्या बनेगा शब्द रूप? अधजला बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरहवा क्वेश्चन, इसमें पूछा है कि फ्यूली क्या है? आपने गाना भी इसमें सुना होगा, है ना, फ्यूली बोलूं या फूल बोलूं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाता है तेरहवें का, यानी कि ऑप्शन सी, ये वसंत ऋतु में उगने वाला एक प्रकार का फूल है जिसे हम लोग ट्यूलिप गार्डन वगैरह भी कहते हैं, तो ट्यूलिप के फूल होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, चौदहवां क्वेश्चन है हमारे पास। चौदहवें में पूछा है कि निम्नलिखित विलोम शब्दों में कौन सा युग में गलत बताना था आपको। तो चौदहवें में आपके गलत बताना, यहाँ पर सी देखिए अनुज अनुजा, तो ये हमारा क्या हो जाता है, एक प्रकार से गलत हो जाता। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है पंद्रह क्वेश्चन। पंद्रह क्वेश्चन में पूछा था कि निम्नलिखित में से भाववाच्य का उदाहरण नहीं होगा। यहाँ पर नहीं पूछा भाववाच्य का उदाहरण नहीं होगा पंद्रह में, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आम खाया जाता है। ये जो है कर्मवाच्य है, आम खाया जाता है ना, तो ये भाववाच्य का उदाहरण नहीं होगा। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सोलह क्वेश्चन आज पूछा था। इसमें पूछा है कि पोथी नौ पातड़ी नाम नरेण पंडित, ये कहावत का सही अर्थ इनमें से क्या होगा? तो जो सोलहवें का राइट आंसर हो जाता है इसका डी हो जाता है, यानी कि पोथी पन्ना कुछ नहीं फिर भी पंडित है। तो याद रखिएगा पोथी नौ पातिड़ नाम नरेण पंडित। अगला क्वेश्चन देखिए, सत्रह क्वेश्चन इसमें आपसे पूछा था। सत्रह में पूछा है कि निम्न में से किस शब्द में इत प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? तो सत्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन सी जो हर्षित है, इसमें इत शब्द का यानी इत प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है। अठारहवां क्वेश्चन था, इसमें पूछा है कि संरचना की दृष्टि से वाक्यों में कितने भेद होते हैं? तो संरचना की दृष्टि से वाक्यों में भाई हमारे तीन भेद होते हैं, है ना। जैसे सरल होता है, इसके अलावा संयुक्त होता है और तीसरा मिश्र होता है। तो ये आपको आने चाहिए, सिंपल से क्वेश्चन थे। उन्नीसवां देखिए, देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से माना जाता है? तो देवनागरी लिपि का विकास हमारे किससे माना जाता है? यानी कि जो ब्राह्मी लिपि है उसी से हमारा देवनागरी लिपि का विकास हुआ था। आखिरी क्वेश्चन है बीसवां क्वेश्चन, और बीसवें क्वेश्चन में पूछा था कि जो संटा है वो किसे कहा जाता है? तो संटा का हो जाएगा यानी कि ऑप्शन बी अदला बदली को। तो ये दोस्तों यानी कि आज का जो पेपर था आपका सचिवालय रक्षक का, सिंपल सा पेपर था, ज़्यादा कोई कठिन भी इसमें क्वेश्चन नहीं थे। आगे जस्ट हम लोग जो है जीएस के आंसर की भी लाने वाले हैं इसकी, तो तब तक आप लोग जो है अपनी हिंदी का जो है मिलान कीजिए। धन्यवाद।